सीधा सवाल पूछूँगी रवि श्रीवास्तव जी, क्या यही तरीका है sex education?
देखिए, पहली बात पहली बात मैं nitish kumar जी का जो भी बयान आपने दिखाया उस बयान से मैं कोई सहमति नहीं रखता। पर एक बात मैं और स्पष्ट करना चाहता हूं कि जो बयान उन्होंने दिया है उस बयान का प्रैक्टिकल यहां पे भारतीय जनता पार्टी करती है। ब्रजभूषण शरण सिंह कहां पर हाथ रख के पल्स चेक किया करते थे, ये पुलिस की चार्जशीट में लिखा हुआ है। स्वामी चिन्मयानंद कौन से अपने विद्यार्थी के साथ में, लड़की के साथ में क्या घृणित कार्य किया करते थे, ये सबको मालूम है। कुलदीप सिंह सेंगर जिन्होंने सिर्फ न बलात्कार दलित महिला लड़की का करके हत्या भी करी उसके परिवार वालों की, ये प्रैक्टिकल करने वाली पार्टी भारतीय जनता पार्टी है। तो इन्हें कोई हक नहीं बनता इस बात का कि ये महिलाओं के बारे में कोई जवाब दे, क्योंकि इनकी संसद के अंदर जो सांसद बैठे हुए हैं उनमें से ज्यादातर 30% से भी ऊपर रेप मर्डर के चार्जेस के अंदर, हीनस क्राइम के अंदर इन्वॉल्व है। तो इसलिए इनको कोई लेक्चर देने का हक नहीं है।
वाह, बस बात को आप इधर हटकाइए उधर भटकाइए।
और मित्र ने एक बात बिल्कुल ठीक कही है कि जब जब
Shehzad Poonawala जी, जिस दौर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक पहल की कि महिला आरक्षण हो, वहां यहां छाती ठोक कर कहा जा रहा है, हम आप nitish kumar के बारे में सवाल मत पूछिए।
जब जब आप जब आप जब आप ईडी, इनकम टैक्स, सीबीआई का आतंक फैलाएंगे तो सरकारें जेल से ही चलेंगी।
मैं पूछना चाहती हूं कि आजकल स्तर ऐसा गिर रहा है गवर्नेंस का कि अब शायद सवाल पूछने वालों को ही बेहुदा और बेवकूफ माना जाने लग गया है।
देखिए, ये कुतर्क करना उनके लिए स्वाभाविक है। दरअसल उनकी पार्टी और उनके गठबंधन में तो ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने कहा बॉयज will be boys, बलात्कार होते रहेंगे, मर्दों का प्रदेश है, बलात्कार होता रहेगा।
कुतर्क, ये कुतर्क है।
ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने बलात्कार को जायज ठहराने का काम किया है। तो आज जो nitish kumar का बयान है उसको sex education के नाम पर ये बचाएंगे। परंतु मेरा सवाल दो तीन है। देखिए, दो तीन विषयों पर बात हो रही है। अभी क्या कहा गया कि ये वेंडेटा पॉलिटिक्स हो रही है। चलिए, वेंडेटा पॉलिटिक्स हो रही है तो मुझे बताइए कि पीएससी घोटाले में कोर्ट ने अठारह नियुक्तियों पर रोक लगाई है, वो भी वेंडेटा पॉलिटिक्स है। चलिए बताइए, शराब घोटाले में अभी छह तारीख को ही कोर्ट ने बेल कैंसिल की और कहा है कि ये पूरा पॉलिटिकल नेक्सस है, जहां शराबबंदी की बात हो रही थी शराब घोटाला कर दिया। ये भी क्या आपको लगता है कि एक तरह से वेंडेटा है? इसमें तो छत्तीसगढ़ में आम आदमी पार्टी ने स्वयं कहा कि ईडी को गिरफ्तार करना चाहिए भूपेश बघेल को। चलिए बताइए, गोबर और गोठान को भी लूटा इन्होंने और उसमें भी जो बयान है आम आदमी पार्टी का है। और आम आदमी पार्टी के नेता मनीष सिसोदिया को जब ईडी गिरफ्तार करती है तब ये कांग्रेस पार्टी सही ठहराती है। तो बताइए रवि जी, क्या आम आदमी पार्टी के नेता का बयान छत्तीसगढ़ में गलत है? और ये जो दूसरे बैठे हैं कांग्रेसी, वो बताएं कि जो मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी है वो सही है, वो गलत है?
और Ajay Verma जी, आप बताइए कि आपके नेताओं ने जो बयान आम आदमी पार्टी पे दिया था, क्या वो गलत था?
और एक एक वाक्य
तो Ajay Verma जी,
देखिए नाविका जी, बात बदलने में तर्क और वितर्क कुतर्क तो समझ में आता है, ये चातुर्य कर समझ में नहीं आता कि बात बदल के कहाँ पूछा आपने क्या, जवाब क्या दे दिया। अब मैं शुरू में आपने जो चर्चा करी बयान के ऊपर, तो मैं ये पूछना चाहता हूँ, देश की सबसे बड़ी संसद में प्रधानमंत्री सबसे बड़े संवैधानिक पद पर थे, वो कह रहे थे सुपर्णखा की हंसी देखी जा रही है, और बंगाल में 70% देश की आधी आबादी को 70 करोड़ महिलाओं को शर्मसार करा, दीदी ओ दीदी, और देश के बंगाल की महिलाओं ने जवाब दिया बहुमूल्य सीटों को
एक सेकेंड एक सेकेंड, सूर्पनखा नहीं कहा है प्रधानमंत्री ने। नाविका जी, मैं चुनौती दे रहा हूं, नाविका मैं चुनौती दे रहा हूं
बिल्कुल
जीताकर।
आपको,
बिल्कुल
और फिर कहा गया था
आप वो पूरा राज्यसभा का
बिल्कुल
नाविका जी एक सेकेंड,
एक्सचेंज निकाल
प्रधानमंत्री ने
फिर
दीजिए।
नाम नहीं लिया था, उन्होंने कहा था पिछली बार ऐसी
अगर उसमें सूर्पनखा कहा है
फिर
हंसी रामायण
तो मैं राजनीति
कहा गया था 50
में,
छोड़ूंगा, अगर नहीं कहा है तो Ajay
करोड़ की गर्लफ्रेंड,
ये संसद में नहीं था।
Verma छोड़ देंगे।
जी नहीं, और फिर कहा गया था, फिर कहा गया था जर्सी गाय, यूपीए की चेयरपर्सन हमारी नेता को, तो देश के प्रधानमंत्री को लोग अपना आदर्श मानते हैं और वो तो विश्व गुरु
एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड नाविका जी, आपका लाई डिटेक्टर टेस्ट का समय आ चुका है। नाविका जी एक मिनट,
nitish kumar को नहीं
हैं।
नाविका जी एक मिनट, एक इंटरवेंशन।
मानते, आपका यही कहना है।
देश के प्रधानमंत्री को अपना आदर्श मानते हैं और वो विश्व गुरु हैं।
Shehzad Poonawala आपको काउंटर कर रहे हैं, Shehzad Poonawala आपको फैक्ट्स पर काउंटर कर रहे हैं।
हमें उम्मीद थी कि भारत
शहजाद
नाविका जी,
देवताओं का देश है, लेकिन यार ये राक्षसी विचारधारा के लोग जब विचारों को आदान
नाविका जी देखिए, मैं अपनी बातों को
Shehzad
प्रदान
तर्कों के और
Poonawala जी आपको
करेंगे,
तथ्यों के आधार पर रखता हूं, बिना चीखने की
फैक्ट्स पे काउंटर कर रहे हैं। शहजाद
नहीं नहीं वो फैक्स ही नहीं कर रहे,
आवश्यकता नहीं है।
एक मिनट, एक मिनट
वो ना तर्क कर रहे ना वितर्क कर रहे, वो कुतर्क भी नहीं कर रहे, वो तो
सुन लीजिए, सुन लीजिए।
नाविका जी कृपया करके मुझे
चौथा
जब नहीं नहीं ये फैक्ट्स, ये फैक्ट्स की डिबेट है, फैक्ट्स पर अगर कोई उंगली उठाएगा तो मैं उनको समय दूंगी।
अपने तर्क और तथ्य रखने का।
जी नहीं, पहले मेरा तो पूरा होने दीजिए।
जी जी शहजाद, नहीं एक मिनट,
नाविका जी, नाविका जी, मैं चाहता हूं कि एक टेस्ट आप अभी करा दो, दस मिनट डिबेट को बढ़ा दो। जिस प्रधानमंत्री के स्टेटमेंट को उन्होंने कहा कि उन्होंने राज्यसभा में रेणुका चौधरी को शूर्पणखा कहा, उस पूरे प्रसंग को आप प्ले कीजिए। अगर उसमें प्रधानमंत्री ने शूर्पणखा कहा है, मैं राजनीति छोड़ दूंगा। अगर नहीं कहा है तो Ajay Verma यहां पर अगर वो अपने शब्द से कायम है, वो राजनीति और प्रवक्ता बनना छोड़ देंगे और कभी किसी
सुपर्णखा की हंसी बहुत दिनों बाद सुनी गई है।
नहीं ये शब्द नहीं इस्तेमाल हुआ था, ये शब्द नहीं, रामायण की बात की थी, सुपनखा की बात नहीं की थी।
डिबेट में नहीं आएंगे। Let's do the challenge right now. और नाविका जी,
आ, हमारी रिसर्च
इन देखिए,
मैं
डिपार्टमेंट आपको पूरा
इनडायरेक्ट,
आपको एग्जैक्ट कोट
कोट निकाल देगी,
इनडायरेक्ट उसका
करके बताता हूं।
लेकिन पब्लिक पूछ रही है सवाल।
पर्पज क्या है, उसका मीटिंग क्या है?
मिथिलेश कुमार सिन्हा का यूट्यूब से सवाल है, nitish kumar के अमर्यादित बयान से एक राजनीतिक दल ही नहीं पूरा बिहार शर्मसार हुआ है, क्या ऐसे व्यक्ति को सीएम बने रहने का हक है? माखनलाल का यूट्यूब से सवाल है, जेल से सरकार चलाने की बात करने वालों को पब्लिक से डर नहीं लगता क्या? पहले सवाल का जवाब लूंगी लाड़ी साहब से और दूसरे सवाल का जवाब रवि श्रीवास्तव से। जवाब दीजिए लाड़ी जी।
देखिए मैम, मैंने आपसे पहले ही कहा और उनके सवाल का यही जवाब है, उनके घर में भी बुजुर्ग होंगे, बुजुर्ग किस समय क्या बोल जाए कब बोल जाए, क्या कर जाए मालूम नहीं। तो क्या बुजुर्ग को घर से निकाल दिया जाएगा?
लेकिन ये बुजुर्ग प्रधानमंत्री, ये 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 बुजुर्ग मुख्यमंत्री है,
क्या बुजुर्ग को सड़क पर छोड़ दिया जाएगा? मैम देखिए, ma'am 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 be practical, be practical. Gurukul में बाकायदा वात्सल्य कामसूत्र की पढ़ाई होती थी, गुरुकुलों में वात्सल्य कामसूत्रा की पढ़ाई होती थी।
पर वो पर वो एक राज्य के मुख्यमंत्री है, बुजुर्ग नहीं है।
वो कामसूत्रा आप ही के धर्म ग्रंथ है, मेरी धर्म ग्रंथ नहीं है।
ऑफिस में बैठे हैं, ऑफिस में बैठे हैं, क्या उनको बुजुर्ग क्या मानकर छोड़ देना चाहिए?
वात्सल्य कामसूत्र मैम, वात्सल्य कामसूत्र, मैं मैंने आपसे पहले ही कहा मैं पचास साल का व्यक्ति हूं, मैं पचास साल का व्यक्ति हूं और देश के सबसे प्रतिष्ठित कॉलेज शेरवुड कॉलेज नैनीताल का पढ़ा हुआ हूं।
मैं सारी जो कह रहे हैं उसी बात को आगे बढ़ा रहा हूं। अगर वो कह रहे हैं कि nitish kumar की मानसिक स्थिति ऐसी हो गई है कि बोले का कोई मतलब नहीं, वो जो कह रहे हैं उसका कोई मतलब नहीं, तो ऐसे व्यक्ति को किसी राज्य के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर कैसे रहने दिया जा सकता है?
मैंने भी वहां पे बहुत कुछ पढ़ाई की है, हर किस्म की पढ़ाई हुई है। मेरी बहनें ऑल सेंट्स कॉलेज नैनीताल में पढ़ी हैं, तो वी are very free.
और
हमको सब दिखता है, इंग्लिश मीडियम में ही पढ़
अगर कोई भी जो बोल रहा है उसका अपने जुबान पर
बात
रहा है, हमको सब दिख रहा है।
नियंत्रण नहीं है, मानसिक
बात
लेकिन जो उन्होंने बात कही, सुन तो लीजिए मैम, उन्होंने जो बात कही, उन्होंने जो बात कही, मैं
स्थिति पर नियंत्रण नहीं, स्त्रियों का अपमान हो रहा है, और क्या कोई ओटीटी की वेब सीरीज चल रही है? आप
बात सिर्फ
उसको थोड़ा सा हटाना
सदन को इस तरह से करेंगे?
बात सिर्फ राज्य के मुख्यमंत्री की नहीं है, वो national convener of India alliance बनने बनना चाहते हैं और दावेदार हैं 2024 में प्रधानमंत्री बनने के।
चाहता हूं कि वो एक बुजुर्ग व्यक्ति हैं, बुजुर्ग व्यक्ति हैं, बुजुर्ग व्यक्ति की बात को मा-, माने नहीं रखा जाता है। आप मुझे ये बताइए, प्रधानमंत्री।